हाय एवरीवन, कैसे हैं आप सभी लोग? आशा करती हूँ आप सभी लोग स्वस्थ होंगे, मस्त होंगे। नया साल आ रहा है और इस नए साल में कुछ नया भी होना चाहिए। कुछ ही दिनों में नए साल की शुरुआत होने वाली है और इन चार पांच दिनों में हम ऐसा क्या करें जिससे हमारी हमारी जो नए साल की जो शुरुआत है वो बहुत बेहतरीन तरीके से हो। इस साल होने वाली सारी परेशानी, दुख, तकलीफ या कोई भी आदत या किसी भी तरह की कोई भी यदि परेशानी है तो हम चीज़ों को यहाँ पर छोड़कर हम नए साल में प्रवेश करें। ऐसी बहुत सारी चीज़ें हैं, बहुत सारी आदतें हैं जो हम चाहते हैं कि नए साल में ये हमारे साथ में ना रहे। तो यदि हम चाहते हैं कि ये हमारे साथ में ना रहे तो हमें उसके लिए कुछ ना कुछ एक्शन लेना ही होगा, वरना वो सारी चीज़ें हमारे साथ नए साल में भी आ जाएगी और वो हमारे जीवन में तकलीफ़ का कारण बनेगी। यदि आप चाहते हैं कि नए साल में ये सारी चीज़ें आपके साथ ना रहे, इन सारी चीज़ों को आप यहीं पर छोड़कर नए साल में बहुत खुशी खुशी और पॉजिटिविटी के साथ में प्रवेश करें, तो आइए जान लेते हैं आपको क्या करना है। सबसे पहले आप ब्लैक कलर का पेन ले लीजिए और एक कॉपी ले लीजिए। उसमें उन सारी चीज़ों को लिखिए जो आप नहीं चाहते हैं, जिसकी आप आदत छोड़ना चाहते हैं या आप चाहते हैं कि ये आपसे हमेशा हमेशा के लिए दूर हो जाए, बट आप उसे दूर नहीं कर पा रहे, तो आपको ये करना है। देखिए, उसमें नेगेटिव थिंकिंग भी हो सकती है। आप नहीं चाहते कि आप नेगेटिविटी से भरपूर रहे, बट तो भी आप नेगेटिव होते जाते हैं। तो आपको क्या करना है, सबसे पहले नेगेटिव थिंकिंग लिखना है कि मैं नहीं चाहती कि नेगेटिव थिंकिंग मेरे साथ में रहे, या उसके साथ पास उसके बारे में यदि आप थोड़ा डिटेल में लिखना चाहते हैं तो वो भी आप लिख सकते हैं। फिर आप किसी पर्सन को चाहते हैं कि आपके साथ में ना रहे, आपको उसका साथ पसंद नहीं है या कुछ कारणों से आप चाहते हैं कि वो आपके साथ में ना रहे, तो आप उसका भी नाम लिख लीजिए, उसके बारे में भी लिख लीजिए। फिर कई लोग हैं जिनको बहुत गुस्सा आता है, लेकिन आप चाहते हैं कि गुस्सा आपसे दूर हो जाए और आने वाले साल में ये आपका साथ छोड़ दे, तो वो तो आपका साथ नहीं छोड़ेगा, आपको ही अपने गुस्से का साथ छोड़ना है। कोई आदत हो सकती है, आपकी खुद की ही कुछ आदत है जो आपको पसंद नहीं है और आप चाहते हैं कि ये आदत दूर हो जाए, तो आप उस आदत से दूर हो जाइए। हैबिट के बाद होता है कि खुद के ही अंदर से बुरी आदतों को निकालना चाहते हैं तो आप उनकी भी लिस्ट बना लीजिए। आज से, अभी से, इसी वक्त से आप खुद को बदलने की शुरुआत कीजिए। कई बार हम कुछ आदतों को छोड़ना चाहते हैं बट कल से, तो और वो कल कभी आता ही नहीं है, तो आपको छोड़ना है आदत, इन आदतों को आज से छोड़िए। आज से आपको थर्टी फर्स्ट तक रोज़ उन सारी आदतों को याद कर करके ढूंढ ढूंढ कर लिखना है आपको कि आपको क्या नेक्स्ट ईयर में, न्यू ईयर में लेकर नहीं जाना है। और जब थर्टी फर्स्ट तक आपका सारी चीज़ें लिखकर हो जाए तो आप उन पेपर्स को बर्न कर दीजिए। इस तरह से बर्न कीजिए कि अब ये मेरी ज़िंदगी से हमेशा हमेशा के लिए दूर हो चुके हैं। देखिए, वैसे तो हर दिन नया होता है, आप इन्हें कभी से भी कर सकते थे, बट अभी ऐसा है कि आपको एक मौका मिल गया है कि न्यू ईयर है तो हमें न्यू ईयर की शुरुआत करनी है, तो आप इसे बहुत अच्छे तरीके से कर पाएंगे। जब आप इसे बर्न करें तो उस टाइम पर आप पूरी फीलिंग के साथ में कि अब ये सारी चीज़ें आपकी ज़िंदगी से हमेशा हमेशा के लिए दूर हो चुकी है, इस तरह से आप फील कीजिए। खुश रहिए, स्वस्थ रहिए, मस्त रहिए और अपने नए साल की शुरुआत, न्यू ईयर की शुरुआत बहुत ही पॉजिटिविटी एंड हैप्पीनेस के साथ में कीजिए। आप अपनी सारे विश को मैनिफेस्ट कीजिए। इन्हीं शुभकामनाओं के साथ मिलती हूँ फिर अगले वीडियो में।
यदि आज का मेरा वीडियो आपको पसंद आया तो इसे लाइक कीजिए, शेयर कीजिए एंड मेरे चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कीजिएगा। Thank you.